Hello friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel SATGURU INSTITUTE. I hope you all fine. So friends, आज हम Main course book का लेसन 6 करेंगे। इससे पहले हमने Main course book के 5 लेसन, पोइट्री सेक्शन और इनके क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट कर लिए। जिन्होंने अभी तक चैप्टर्स और पोइम्स नहीं किए हैं वो कर लीजिए। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा चैप्टर्स की इंग्लिश Prose सेक्शन नाम से, पोएम्स की इंग्लिश पोइट्री सेक्शन नाम से और क्वेश्चन आंसर्स की question answers of all chapter नाम से अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। इन तीनों प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So friends, आज हम discuss करेंगे Main course book का lesson 6 The homecoming, which is written by Nobel laureate Rabindranath Tagore. So friends, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। आप टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स की वीडियोस के लिंक और सभी चैप्टर्स की पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी। आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की video. The homecoming. Phatik Chakraborty was the ring leader amongst the boys of the village. So friends, जो फातिक चक्रवर्ती है वो इस कहानी का मेन कैरेक्टर है। ये जो स्टोरी है ये फातिक चक्रवर्ती के इर्द गिर्द घूमती है। जो फातिक चक्रवर्ती था वो अपने गांव के लड़कों का सरदार था। One day a plan for new mischief entered his head. एक दिन उसके दिमाग में एक नई शरारत के लिए योजना सूझी। There was a heavy log lying on the mud flat of the river waiting to be shaped into a mast for a boat. नदी की कीचड़ वाली भूमि पर लकड़ी का भारी लट्ठा पड़ा हुआ था और वो लट्ठा इसीलिए पड़ा हुआ था ताकि उस लट्ठे से नाव की मस्तूल बनाई जा सके। His plan was that they should all work together to shift the log by main force from its place and roll it away. Phatik की ये योजना थी कि वो और उसके साथी साथ में मिलकर पूरे बल के साथ उस लट्ठे को उसकी जगह से खिसका देंगे और कहीं दूर लुढ़का देंगे। The owner of the log would be angry and surprised, जिससे उस लट्ठे का मालिक गुस्सा करेगा, हैरान होगा, आश्चर्यचकित होगा।
While they would all enjoy the fun, जबकि वो सब इस खेल का आनंद लेंगे। Everyone supported the proposal and it was carried unanimously. सभी लड़कों ने इस प्रपोजल का, इस प्रस्ताव का सर्वसम्मति से समर्थन किया, सर्वसम्मति से सहयोग दिया। But just as the fun was about to begin, Makhan, Fatik's younger brother, sauntered up without a word and sat down on the log in front of them all. परंतु क्या होता है, जैसे ही ये खेल शुरू होता है तभी फातिक का छोटा भाई माखन वहाँ पर टहलता हुआ आता है और बिना किसी से कुछ कहे सबके सामने उस लट्ठे पर जाकर बैठ जाता है। The boys were puzzled for a moment. एक पल के लिए सभी लड़के हैरान हो गए। One of them pushed him rather timidly and told him to get up, but he remained quite unconcerned. उन लड़कों में से एक लड़के ने माखन को डरते डरते धक्का दिया और उसे उठने को कहा, परंतु माखन उस लट्ठे पर बेपरवाह बैठा रहा, बिना किसी परवाह के उस लट्ठे पर बैठा रहा। He appeared like a young philosopher meditating on the futility of things. माखन उस लट्ठे पर ऐसा बैठा दिखाई दे रहा था मानो कोई युवा दार्शनिक लट्ठे पर बैठा हो और चीज़ों की फ्यूटिलिटी पर मेडिटेट कर रहा हो। Fatik was furious. फातिक को बहुत गुस्सा आया। Makhan, he cried, if you don't get up this minute, I'll thrash you. फातिक माखन पर चिल्लाया। उसने माखन को कहा कि अगर तुम अभी इसी वक्त लट्ठे से ना उठे तो मैं तुझे पीटूंगा। Makhan only moved to a more comfortable position. ये सुनकर माखन और ज़्यादा आरामदायक स्थिति में चला गया। Now if Fatik was to keep his regal dignity before the public, it was clear that he must carry out his threat. अब ये बात तो बिल्कुल स्पष्ट थी कि अगर फातिक को अपना शाही गौरव सबके सामने कायम रखना था, जनता के सामने कायम रखना था, तो उसे अपनी धमकी को पूरा करना होगा, उसे अपनी धमकी को अंजाम देना होगा। But his courage failed him at the crisis. परंतु इस संकट की घड़ी में उसका साहस जवाब दे चुका था। His fertile brain, however, rapidly seized upon a new maneuver which would discomfit his brother and afford his followers added amusement. फातिक के तेज दिमाग ने, उपजाऊ मस्तिष्क ने तेजी से एक नई चतुर योजना सोची जिससे उसके भाई को परेशानी होगी, वो घबरा जाएगा, जबकि उसके समर्थक हैं, जो उसके फॉलोअर्स हैं, उन्हें मनोरंजन मिलेगा, वो एंटरटेन होंगे।
He gave the word and command to roll the log and Makhan over together. Fatik ने अपने फॉलोअर्स को ये आदेश दिया कि वो लोग यानी कि लट्ठा और माखन दोनों को एक साथ लुढ़का दें। Makhan heard the order and made it a point of honour to stick on. माखन ने फातिक का आदेश सुना और लट्ठे पर डटे रहना ही अपने सम्मान की बात बना ली। But like those who attempt earthly fame in other matters, he overlooked the fact that there was peril in it. परंतु दूसरे लोगों की तरह फातिक ने भी इस फैक्ट को अनदेखा कर दिया, इस फैक्ट को नज़रअंदाज कर दिया कि जैसे दूसरे लोग दूसरे मामलों में संसारिक प्रसिद्धि प्राप्त करने के लिए जोखिम मोल लेते हैं, खतरा मोल लेते हैं, उसी तरह फातिक ने भी अपना शाही गौरव कायम रखने के लिए माखन को खतरे में डाला, माखन की लाइफ के साथ रिस्क लिया। The boys began to heave at the log with all their might, calling out, one two three go. At the word go, the log went and with it went Makhan's philosophy, glory and all. आदेश सुनते ही सभी लड़कों ने एक साथ पूरे बल के साथ लट्ठे को जोर लगाना शुरू कर दिया और कहने लगे, एक दो तीन चलो। चलो शब्द कहते ही लट्ठा लुढ़कने लगा और साथ ही माखन का दर्शन, उसकी महिमा और सब कुछ जाता रहा। The other boys shouted themselves hoarse with delight. दूसरे लड़के खुशी से झूमने लगे, वो खुशी से चिल्लाने लगे, वो इतने ज़्यादा चिल्लाए कि उनका गला बैठ गया। But Phatik was a little frightened. परंतु अब फातिक थोड़ा डर गया था। He knew what was coming. Phatik अच्छे से जानता था कि अब क्या होने वाला था। And he was not mistaken. और वो गलत भी नहीं था। For Makhan rose from Mother Earth blind as fate and screaming like the furious. Makhan धरती माता से भागदेव की तरह अंधा बना हुआ और क्रोध की देवियों की तरह चीखता हुआ उठा। He rushed at Phatik. वो फातिक की ओर झपटा। Scratched his face. फातिक के फेस को खरोचा। बीट हिम, उसे पीटा। एंड किक्ड हिम, उसे लात मारी। And then went crying home, और रोते हुए घर चला गया। The first act of the drama was over. यहाँ पर नाटक का पहला अंक खत्म हो चुका था।
Fatik wiped his face and sitting down on the edge of a sunken barge by the river bank began to nibble at a piece of grass. Fatik ने अपना चेहरा वाइप किया और नदी के किनारे खड़ी धसी हुई नाव के किनारे पर जाकर बैठ गया और घास के टुकड़े को चबाने लगा। A boat came up to the landing and a middle-aged man with grey hair and dark mustache stepped onto the shore. घाट पर एक नाव आती है और उस नाव से एक आदमी उतरकर किनारे पर आता है और जो वो आदमी होता है वो मध्य आयु का आदमी होता है, उसके बाल सफ़ेद होते हैं और काली मूछें होती हैं। He saw the boy sitting there doing nothing. वो आदमी फातिक को देखता है जो कि वहाँ पर बैठा होता है, जो कि कुछ नहीं कर रहा। And asked him where the Chakravartis lived. वो मध्य आयु वाला आदमी फातिक से पूछता है कि चक्रवर्तीस कहाँ रहते हैं। Fatik went on nibbling the grass and said over there. Fatik घास को चबाना जारी रखता है और कहता है वहाँ पर। But it was quite impossible to tell where he pointed. पर यह कहना काफ़ी असंभव था कि फातिक ने किस तरफ इशारा किया था। The stranger asked him again. उस अजनबी व्यक्ति ने दोबारा से फातिक से पूछा। He swung his legs to and fro on the side of the barge and said, Go and find out, and continue to nibble the grass. Fatik ने अपनी लेग्स नाव के इधर उधर झूली और कहा, जाओ और पता कर लो, और घास को चबाना जारी रखा। But at the moment a servant came down from the house and told Fatik that his mother wanted him. परंतु उसी समय घर से एक नौकर आता है जो फातिक से कहता है कि उसकी माँ उसे बुला रही हैं। Fatik refused to move. परंतु फातिक वहाँ से हिलने से मना कर देता है। But on this occasion the servant was the master. परंतु इस अवसर पर जो सर्वेंट था वो मालिक था। He roughly took Fatik up and carried him. Servant किसी ना किसी तरीके से फातिक को उठा लेता है और उसे अपने साथ ले जाता है। Kicking and struggling in impotent rage. जबकि फातिक अपनी लेग्स इधर उधर पटकता है और बड़े ही शक्तिहीन क्रोध में संघर्ष करता है। When Fatik entered the house, his mother saw him and called out angrily, So you have been hitting Makhan again? जब फातिक घर में घुसा तो उसकी माँ ने उसे देखा और गुस्से में बोली, तो तुमने माखन को फिर पीटा? Fatik answered indignantly, No, I haven't. Who told you that I had? Fatik ने बड़े ही क्रोध से जवाब दिया, नहीं, मैंने नहीं मारा। आपको किसने कहा कि मैंने माखन को मारा? His mother shouted, Don't tell lies, you have. उसकी माँ चिल्लाई, तुम झूठ मत बोलो, तुमने मारा है। Fatik said sullenly, I tell you I haven't, you ask Makhan. Fatik बड़े ही चिड़चिड़ेपन से बोला, मैं कह रहा हूँ मैंने नहीं मारा, आप माखन से पूछ लीजिए। But Makhan thought it best to stick to his previous statement. He said, Yes mother, Fatik did hit me. परंतु माखन ने अपने पिछले बयान पर डटे रहना ही सही समझा और उसने कहा, हाँ माँ, मुझे फातिक ने मारा है। Fatik's patience was already exhausted. Fatik की सहनशीलता पहले ही खत्म हो चुकी थी। He could not bear this injustice. वो इस अन्याय को सहन नहीं कर सका। He rushed at Makhan and rained on him a shower of blows. वो माखन की ओर झपटा और उस पर घूंसों की बौछार कर दी। Take that, he cried. वो चिल्लाया, ये लो। And that and that for telling lies. ये लो और ये भी लो झूठ बोलने के लिए। His mother took Makhan side in a moment and pulled Fatik away. उसकी माँ ने एक पल में माखन का पक्ष ले लिया और फातिक को दूर खींच लिया। Returning his blows with equal vigour. और उसके घूंसे उसी को समान शक्ति में वापस कर दिए। When Fatik pushed her aside, she shouted out, What, you little villain, would you hit your own mother? जब फातिक ने अपनी माँ को एक तरफ धक्का दिया, वो चिल्लाई, हे छोटे खलनायक, क्या तुम अब अपनी माँ को भी मारोगे? It was just at this critical moment that the grey haired stranger arrived. इस नाजुक पल में वो सफ़ेद बालों वाला अजनबी व्यक्ति वहाँ पर पहुँच गया। So friends, ये वही अजनबी था जिसने फातिक से चक्रवर्ती का घर पूछा था। He asked what had occurred. उसने पूछा क्या हो गया। Fatik looked sheepish and ashamed. Fatik मुंह चुराने लगा और बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हुआ। But when his mother stepped back and looked at the stranger, her anger was changed to surprise, for she recognized her brother and cried, Why Dada, where you have come from? परंतु जैसे ही फातिक की माँ ने एक कदम पीछे लिया और अजनबी की तरफ देखा तो उसका गुस्सा हैरानी में बदल गया, क्योंकि उसने अपने भाई को पहचान लिया और वो चिल्लाई, हे दादा, आप कहाँ से आए?
As she said these word she bowed to the ground. जैसे ही उसने ये शब्द कहे वो भूमि की तरफ झुकी एंड टच्ड his feet और अपने भाई के पैर छुए। Her brother Bishambar had gone away soon after she had married and had started business in Mumbai. Fatik की माँ का भाई यानी कि बिशंबर अपनी बहन की शादी के बाद जल्द ही मुंबई चला गया था अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए। She herself had lost her husband while he was there. Fatik की माँ ने यानी कि बिशंबर की बहन ने अपने हस्बैंड को खो दिया था जब उसका भाई मुंबई में था। Bishambar had now come back to Kolkata. अब उसका भाई बिशंबर कोलकाता वापस लौट आया। And had to once made inquiries concerning his sister. और जैसे ही बिशंबर कोलकाता वापस आया उसने अपनी बहन के बारे में पूछताछ करनी शुरू कर दी। As soon as he found out where she was, he had hastened to see her. जैसे ही बिशंबर को अपनी बहन के बारे में पता चला तो वह तुरंत ही अपनी बहन को मिलने के लिए आ गया था। The next few days were full of rejoicing. अगले कुछ दिन आनंद से भरे हुए थे। The brother asked how the two boys were being brought up. Bishambar ने अपनी बहन से पूछा कि दोनों बच्चों की परवरिश कैसे चल रही है। He was told by his sister that Fatik was a perpetual nuisance. Fatik की माँ ने बिशंबर को कहा कि फातिक उसके लिए लगातार बाधा का कारण रहा था। He was lazy, disobedient and wild. Fatik आलसी था, हठी था और स्वार्थी था। But Makhan was as good as gold, as quiet as a lamb and very fond of reading. परंतु माखन फातिक के बिल्कुल ऑपोजिट था। माखन सोने जितना अच्छा था, मेमने जितना शांत था और पढ़ने का शौकीन था। Bishambar kindly offered to take Fatik off his sister's hand and educate him with his own children in Kolkata. Bishambar ने बड़ी ही दया भावना से अपनी बहन के आगे ये पेशकश की कि वो फातिक को अपने साथ कोलकाता ले जाएगा और वहीं अपने बच्चों के साथ उसे शिक्षित करेगा। The widowed mother readily agreed. विधवा माँ आसानी से मान गई। When his uncle asked Fatik if he would like to go to Kolkata with him, जब फातिक के मामा ने फातिक से पूछा कि वो कोलकाता जाना पसंद करेगा, His joy knew no bounds. तब उसकी खुशी का कोई ठिकाना ना रहा। And he said, oh yes uncle. और फातिक ने कहा, ओ हाँ मामा जी। In a way that made it quite clear that he meant it. और फातिक ने इस तरीके से कहा जिससे बिल्कुल साफ जाहिर होता था कि वो भी कोलकाता जाना चाहता था। It was an immense relief to the mother to get rid of Fatik. Fatik से छुटकारा पाना माँ के लिए अत्यधिक राहत की बात थी। She had a prejudice against the boy and no love was lost between the two brothers. Fatik की माँ के मन में ये गलत धारणा थी कि फातिक और माखन के बीच में अब कोई प्यार नहीं बचा था। She was in daily fear that he would some day either drown Makhan in the river. Fatik की माँ को हर रोज यही डर लगा रहता था कि किसी दिन फातिक माखन को या तो नदी में डुबोकर मार देगा और break his head in a fight, या लड़ाई में उसका सिर फोड़ देगा और urge him on into some danger, या उसे किसी खतरे में डाल देगा। At the same time she was a little distressed to see Fatik's extreme eagerness to leave his home. Fatik की माँ उस समय थोड़ी उदास भी थी ये देखकर कि फातिक को अपना घर छोड़ने में कितनी ज़्यादा उसे खुशी हो रही थी, कितनी ज़्यादा उसे एक्साइटमेंट हो रही थी। Fatik as soon as all was settled kept asking his uncle every minute when they were to start. जैसे ही सब कुछ तय हुआ फातिक अपने अंकल से हर मिनट यही पूछता रहता कि वो लोग कोलकाता के लिए कब रवाना होंगे। He was on pins all day long with excitement and lay awake most of the night. Fatik पूरा दिन उत्साह में बेचैन रहता और रात भर जागता रहता। He bequeathed to Makhan in perpetuity his fishing rod, his big kite and his marbles. Fatik ने अपनी फिशिंग रॉड, अपनी काइट और अपने मार्बल्स माखन को सदैव के लिए वसीयत में दे दिए। Indeed, at this time of departure, his generosity towards Makhan was unbounded. वास्तव में इस जाने के समय में फातिक की माखन के प्रति उदारता असीम थी। So friends, यहाँ पर हमारा पार्ट वन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन, इंस्टाग्राम किसी पर भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए।
आप टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Keep watching SATGURU INSTITUTE.